Audio Jungle.
सभी साथियों का Agrians classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। सभी को नमस्कार। सभी साथियों, आज अपन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। ट्वेल्थ बोर्ड की एग्रीकल्चर की बुक्स के बारे में स्टडी करेंगे कि कैसे, देखो दो प्रकार से अपना अध्ययन किया जाता है, एक ये होता है ऑब्जेक्टिव एग्जाम और एक होता है सब्जेक्टिव एग्जाम। जब कोई ऑब्जेक्टिव एग्जाम देने जाते हैं, जैसे आप जॉइंट एंट्रेंस टेस्ट जेट देना चाहते हो एग्रीकल्चर में, या एग्रीकल्चर सुपरवाइजर डब्ल्यू एओ का देना चाहते हो, तो आपको पढ़ने का तरीका अलग होता है, क्योंकि अपन टू द पॉइंट पढ़ते हैं। लेकिन यदि आप सब्जेक्टिव एग्जाम देना चाहते हो, सब्जेक्टिव का मतलब जिसमें आपको टू द पॉइंट लिखना हो, जैसे आरएस का मेंस एग्जाम, आईएएस का मेंस एग्जाम, ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम, टेंथ बोर्ड का एग्जाम, तो इन एग्जामों में अलग अलग ने बुक पढ़कर कोई एक ही बुक को टू द पॉइंट पढ़ा जाता है। तो जैसे अपन ट्वेल्थ का कोर्स कर रहे हैं तो ट्वेल्थ की बुक को ही कोटेशन को एजिट अपन को पढ़ना पड़ेगा और वही अपने अच्छे नंबर लाने के लिए बेस्ट होगा। और अपन ट्वेल्थ की बुक को ऐसा नहीं कि अपन ने सिलेबस करवा दिया, फ्री करा दिया, अपन ट्वेल्थ की बुक को ऐसे पढ़ेंगे, हम आप सिखाएंगे आपको किस क्वेश्चन का आंसर कैसे देना है, कौन से डेफिनेशन को किस लैंग्वेज में लिखो ताकि आपको पूरे में से पूरे मार्क्स मिल जाए। और जो कॉपी चेक करने वाला एग्जामिनर होता है उसकी नज़रों में आपकी लैंग्वेज इफेक्टिव है, क्योंकि किसी भी बुक्स को सीधा रटने के बजाय उसको समझ के इजीली याद किया जाए तो उसमें अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हो। तो अपन जो पहला ही पहला चैप्टर है जो आपके ट्वेल्थ बुक का, उसके बारे में चर्चा करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, हम कंप्लीट इलेवन ट्वेल्थ का कोर्स करवाएंगे, फाउंडेशन कोर्स की तरह करवाएंगे। और इस कोर्स को कराते टाइम हम पूरा ये ध्यान रख रहे हैं कि एग्रीकल्चर के बच्चों को इलेवन ट्वेल्थ ऐसी पढ़ाई जाए, ट्वेल्थ बोर्ड को तो वो अच्छे से नंबर प्राप्त कर ही सकते हैं, उसके अलावा जेट में अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। जेट से कोई भी क्वेश्चन आए इलेवन ट्वेल्थ की बुक में से, वो आप गलत ना करो। तो अपन पहले चैप्टर के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। पहला चैप्टर है एग्रोनॉमी, soil एंड seed, यानी सस्य विज्ञान, मृदा व बीज। अब देखो, सस्य विज्ञान, एग्रोनॉमी, मृदा यानी soil, बीज यानी seed, इस चैप्टर के बारे में अध्ययन करेंगे। इस चैप्टर में इन चीजों के बारे में बता रखा है पहले चैप्टर में कि सस्य विज्ञान क्या है, इसका क्या स्कोप है, इसकी डेफिनेशन क्या है, मृदा क्या होती है, मृदा उत्पादकता क्या होती है, मृदा उर्वरता क्या होती है, बीज यानी seed के क्या कैरेक्टर होते हैं, seed प्रोडक्शन में कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, किस टाइप के इसमें क्वेश्चन बनते हैं, वो सब इस चैप्टर में अध्ययन करेंगे। तो प्रारंभ करते हैं। इस चैप्टर का पहला पेज, ये सारी ही जो पीडीएफ है आपके ट्वेल्थ एग्रीकल्चर की बुक्स की है, आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप लिखना चाहो तो वीडियो रोक के नोट कर सकते हो, लेकिन आप ट्वेल्थ के बच्चों के लिए ट्वेल्थ की बुक सबके पास में है, तो हमें हमने आपकी सुविधा के लिए एजिट लैंग्वेज का ही प्रयोग किया है। तो सस्य विज्ञान यानी एग्रोनॉमी, एग्रोनॉमी क्या होती है, पहला ही लेसन है ट्वेल्थ बुक का कि एग्रोनॉमी क्या होती है, व्हाट इज द एग्रोनॉमी, यानी सस्य विज्ञान को डिफाइन करना है, परिभाषित करना है। देखो दोस्तों, वैसे अपन हिंदी मीडियम में पढ़ा रहे हैं क्योंकि अपने अधिकांश बच्चे हिंदी मीडियम के हैं, लेकिन किसी भी एग्जाम में अच्छे नंबर लाने के लिए और उस सब्जेक्ट में अपनी अच्छी पकड़ बनाने के लिए इलेवन ट्वेल्थ से ही आप शब्दों की टर्मिनोलॉजी को तो इंग्लिश में याद कर लीजिए। आप क्या करोगे, जैसे सस्य विज्ञान लिख रहे हो, लेकिन कम से कम इतना याद होना चाहिए सस्य विज्ञान को एग्रोनॉमी बोलते हैं। इससे आपकी रिटर्न स्किल है जो सुधरेगी, चाहे सिविल सर्विसेज का एग्जाम हो, चाहे ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम हो, इन सब चीजों में आपकी रिटर्न स्किल में इंप्रूवमेंट होगा। सस्य विज्ञान यानी एग्रोनॉमी क्या होती है, एग्रोनॉमी की परिभाषा। तो ट्वेल्थ के एग्जाम में अपन को टू द पॉइंट लिखना है और क्या लिखना है, बहुत सारी रामायण नहीं लिखनी है आपको, आपको याद रखना है एक बात तो सस्य विज्ञान क्या होती है। तो दोस्तों पहले समझते हैं एग्रीकल्चर क्या होती है। हालांकि ये अपने इलेवंथ के चैप्टर में अच्छे से है। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर मतलब होता है कृषि। क्या होता है? कृषि। और कृषि में किसका अध्ययन करते हैं? विज्ञान की वह शाखा जिसमें फसलों का, किसका अध्ययन करते हैं? फसलों का अध्ययन और फल फूल सब्जी, ठीक है, और पशुपालन, इन सब का विस्तृत रूप होता है कृषि। क्या होता है? एग्रीकल्चर। इन सब का वाइड रूप जो फॉर्म होता है, विस्तृत रूप होता है, वो एग्रीकल्चर। फसलों का अध्ययन करते हैं तो वो एग्रीकल्चर की ब्रांच है, यानी कृषि की, एग्रीकल्चर की वह शाखा जिसमें फसलों का अध्ययन करते हैं वो सस्य विज्ञान, जिसमें फल फूल सब्जी का अध्ययन करते हैं वो उद्यान विज्ञान हॉर्टिकल्चर, जिसमें पशुपालन का अध्ययन करते हैं वो पशुपालन विज्ञान। ठीक है, तो ये तीनों कृषि का परिभाषा में आते हैं कि एग्रीकल्चर में क्या स्टडी करते हैं, फसल का, फल फूल सब्जी पशुपालन का। तो एग्रीकल्चर की मोटे मोटे रूप से तीन ब्रांचें होती है। ठीक है, कौन कौन सी? सस्य विज्ञान, उद्यान विज्ञान, पशुपालन। तो एग्रीकल्चर की एक ब्रांच है सस्य विज्ञान। तो सस्य विज्ञान क्या है? कृषि की वह शाखा जिसमें फसलों का अध्ययन किया जाता है तथा इसके साथ, तो विज्ञान की वह शाखा या कृषि विज्ञान की वह शाखा जिसमें फसल उत्पादन क्या होता है, इन तीनों में से क्या है, फसल उत्पादन का अध्ययन करते हैं एवं मृदा प्रबंधन के सिद्धांतों तथा क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। यानी branch of agriculture in which we study the crop production and the soil management principle and the activities. यानी कृषि विज्ञान या विज्ञान की वह शाखा जिसमें फसल उत्पादन एवं मृदा प्रबंधन के सिद्धांतों को क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, एग्रोनॉमी या सस्य विज्ञान कहलाती है।
इतना ही याद रखना है। लेकिन इसकी जगह यह कहते हैं कि फसल उत्पादन की जगह यदि फल फूल सब्जी का अध्ययन करते हैं तो वो क्या कहलाती है? कृषि विज्ञान की वह शाखा जिसमें फल फूल सब्जी का अध्ययन करते हैं वो उद्यान विज्ञान या हॉर्टिकल्चर कहलाती है। आगे उसके अलग अलग प्रकार थे जो अपन हॉर्टिकल्चर में पढ़ेंगे। इसी प्रकार जिसमें पशुपालन का अध्ययन करते हैं वो पशुपालन विज्ञान कहलाती है। तो सस्य विज्ञान क्या हुई? कृषि विज्ञान या विज्ञान की वह शाखा जिसमें फसल उत्पादन एवं मृदा प्रबंधन के सिद्धांतों और क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। अब जो सस्य विज्ञान शब्द है, एग्रोनॉमी शब्द, क्या बोलते हैं इंग्लिश में? एग्रोनॉमी। ये एग्रोनॉमी शब्द दो शब्दों से बना है। एग्रोनॉमी शब्द है ना जो ग्रीक भाषा के दो शब्दों से नहीं है, इसका दो सब क्लासिफाई है, वो अपन चर्चा करते हैं कैसे। देखो एग्रोनॉमी शब्द है ग्रीक भाषा के एग्रोनोमोस शब्द से बना है। एग्रोनोमोस दो शब्दों से नहीं, एक शब्द से एग्रोनोमोस, लेकिन इसका दो क्लासिफाई है, अलग अलग अर्थ निकालने के लिए वो अपन चर्चा करेंगे। तो सस्य विज्ञान एग्रोनॉमी शब्द है जो ग्रीक भाषा के, किससे? ग्रीक भाषा के एग्रोनोमोस शब्द से बना है। तो क्वेश्चन आता है सस्य विज्ञान शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई थी? ग्रीक भाषा के शब्द से। ग्रीक भाषा के कौन से शब्द से हुई थी? एग्रोनोमोस से। क्या हुई? Agronomos, A G R O N O M O S. ये एग्रोनोमोस है, ये दो शब्दों के युग्म से बना है, agros plus nomos, agros plus nomos, यानी ये कह सकते हैं एग्रोनॉमी शब्द किससे बना है? ग्रीक भाषा के एग्रोनोमोस, एग्रोनोमोस। और जो एग्रोनोमोस है उसका वो दो शब्दों से बना है, एग्रोस अलग और नोमोस अलग, एग्रोस और नोमोस, एग्रोस और नोमोस, ठीक है। एग्रोस और नोमोस, एग्रोस का अर्थ होता है फील्ड, फील्ड यानी होती है भूमि, और नोमोस का मतलब होता है मैनेजमेंट यानी प्रबंधन। क्या होता है? प्रबंधन। तो एग्रोनॉमी शब्द ग्रीक भाषा के एग्रोनोमोस से बना है, और ये एग्रोनोमोस शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, एग्रोस और नोमोस। एग्रोस का अर्थ क्या था? भूमि या फील्ड, और नोमोस का अर्थ क्या है? प्रबंधन, यानी विज्ञान की वह शाखा जिसमें भूमि प्रबंधन के साथ साथ फसल उत्पादन भी आधुनिक विश्रेष्ठ विधियों से विधियों का संयोजन है। तो सीधा सा है, आपको इतनी रामायण याद नहीं रखनी है। जैसे ही एग्रोनॉमी की परिभाषा आपके पूछी जाए तो आपको क्वेश्चन की एक वर्ड की लिमिट दी होती है कि भाई 10 शब्दों में आंसर देना, 20 शब्दों में, उसके आधार पे किसी भी रिटर्न एग्जाम देना चाहते हो टू द सब्जेक्टिव एग्जाम जिसमें पूरा लिखना होता है, एग्रोनॉमी की डेफिनेशन पूछी जाए तो आपको सीधा सा लिखना है विज्ञान या कृषि विज्ञान की वह शाखा जिसमें फसल उत्पादन व मृदा प्रबंधन के सिद्धांतों और क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, सस्य विज्ञान कहलाती है। सस्य विज्ञान का जो एग्रोनॉमी शब्द है वो ग्रीक भाषा के एग्रोनोमोस से बना है, जो एग्रोनोमोस शब्द एग्रोस और नोमोस से बना है। एग्रोस का मतलब भूमि या फील्ड, नोमोस का मतलब प्रबंधन होता है।
अब ये तो अपने परिभाषा पढ़ी थी। अब एग्रोनॉमी का क्या स्कोप है, यानी क्या कार्य क्षेत्र है, इनमें किन किन चीजों का अध्ययन किया जाता है, तो किन किन चीजों का अध्ययन किया जाता है इसके बारे में देखो जो स्लाइड में आपको पढ़ाऊं वही पढ़नी है। देखो किसी भी एग्जाम में कुछ चीजें छोड़ते हैं जिसको नहीं पढ़ना है, वो भी एक अच्छे स्टूडेंट का अच्छा कैरेक्टर होता है। तो सस्य विज्ञान की आवश्यकता यानी क्या स्कोप है, किन किन क्षेत्रों में, इनके बारे में यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो इसका स्कोप या क्षेत्र या आवश्यकता चार भागों में बांट के पढ़ेंगे। एक तो कृषि उत्पादन में यानी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में, किसमें? एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में इसका क्या क्षेत्र है। दूसरा नियोजन में, तीसरा बिजनेस में यानी व्यवसाय में, चौथा इंडस्ट्री में। तो चार पॉइंट याद रखना। पॉइंटों के अंदर क्या लिखना है वो मैं आपको रटने की आवश्यकता नहीं, समझा दूंगा। आपको पॉइंट याद करना है सस्य विज्ञान की आवश्यकता किन क्षेत्रों में है, यानी इसका क्या स्कोप है। तो कृषि उत्पादन में है, नियोजन में है, बिजनेस या व्यवसाय में है, इंडस्ट्री व उद्योग में। इन चारों को एक एक करके पढ़ते हैं। पहला है कौन सा? कृषि उत्पादन में क्या आवश्यकता है? कृषि उत्पादन में। देखो दोस्तों, कृषि भारत की एक मूलभूत व्यवसाय भी कह सकते हो, मूलभूत आजीविका स्रोत भी कह सकते हो। एक जनसंख्या का बड़ा पार्ट होता है जो भारत की जनसंख्या एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है। तो जो कृषि होती है यानी एग्रीकल्चर, ठीक है, इसमें अपन एग्रीकल्चर में क्या पढ़ा था? एग्रोनॉमी में करते हैं फसलों का अध्ययन, और हॉर्टिकल्चर या उद्यान विज्ञान में करते हैं सब्जी, फल, फूल, फ्लावर, फ्रूट्स और वेजिटेबल का अध्ययन, और पशुपालन में करते हैं पशुपालन का अध्ययन। तो एग्रीकल्चर में, जिससे एग्रीकल्चर का एक पार्ट है एग्रोनॉमी, जिसमें फसलों का अध्ययन करते हैं, यानी कृषि के उत्पादन में फसलों का एक विशेष योगदान होता है। क्यों? किसी भी देश की आत्मनिर्भरता उसके खाद्यान्न उत्पादन पर निर्भर करती है, कितना फूड ग्रेन प्रोडक्शन होता है। खाद्यान्न मतलब अनाज व दाल वाली फसलों को जिसको खाने में काम में लेते हैं। तो फसलों उत्पादन में यानी फसलें, फसलों का अध्ययन किसमें करते हैं? सस्य विज्ञान में। सस्य विज्ञान में अध्ययन यही करते हैं कि भाई कैसी कैसी इंप्रूव्ड पैकेज ऑफ प्रैक्टिसेज, यानी खेती को एक वैज्ञानिक तरीके से खेती करना सस्य विज्ञान में अध्ययन किया जाता है। भाई किसी फसल की भूमि कैसी होनी चाहिए, उसमें भूमि की तैयारी कैसी होनी चाहिए, और उसमें कैसा बीज काम में लेना चाहिए, कौन सी वेराइटी लेनी चाहिए, वैज्ञानिक तरीके से कैसे बुआई करते हैं, कितनी बीज दर काम लेते हैं, कौन सी किस्म काम में लेते हैं, कैसे खरपतवार प्रबंधन करते हैं, कैसे सिंचाई प्रबंधन करते हैं, कैसे उर्वरक प्रबंधन करते हैं, कैसे पौध संरक्षण कार्य, कीट व बीमारियों का प्रबंधन करते हैं, यह सब किसमें अध्ययन किया जाता है? सस्य विज्ञान में। किसका? फसलों का। इसलिए फसलों का वैज्ञानिक तरीके से उत्पादन लेना ही सस्य विज्ञान है। इसलिए फसल उत्पादन में फसल उत्पादन में सस्य विज्ञान का एक बड़ा क्षेत्र है। तो अपन जो पढ़ रहे हैं सस्य विज्ञान का स्कोप या सस्य विज्ञान की आवश्यकता, तो फसल उत्पादन में सस्य विज्ञान की बहुत इंपॉर्टेंट आवश्यकता है। तो ये कह सकते हैं इस चैप्टर के बारे में कैसे लिखोगे, किसी भी राष्ट्र की प्रगति का प्रथम सूचक है वहां का खाद्यान्न उत्पादन, उत्पादकता और खाद्य सुरक्षा। ठीक है, और सस्य विज्ञान में अध्ययन क्या करते हैं, किसी खेत की तैयारी कैसे करते हैं, उन्नत किस्मों का चुनाव कैसे करते हैं, बुआई यानी सोविंग कैसे करते हैं, पोषक तत्व प्रबंधन यानी कौन से पोषक तत्व देने हैं, कौन से उर्वरक से देने हैं, खरपतवार प्रबंधन यानी फसल में खरपतवार नियंत्रण कैसे करते हैं, कौन कौन से खरपतवार पाए जाते हैं, सिंचाई प्रबंधन यानी फसल में कितनी सिंचाई देनी है, कब कब देनी है, पौध संरक्षण मतलब कीट व बीमारियों का प्रबंधन, फसल की कटाई, गहाई, भंडारण आदि महत्वपूर्ण कार्यों को एक वैज्ञानिक तरीके से कैसे करते हैं, वो सब सस्य विज्ञान में अध्ययन करते हैं। यानी ये कह सकते हैं, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इंप्रूव्ड पैकेज ऑफ प्रैक्टिसेस, यानी किसी फसल के लिए खेती की जो प्रैक्टिसेज होती है वैज्ञानिक तरीके से करते हैं, वो सब किसमें करते हैं, सस्य विज्ञान में अध्ययन करते हैं। यानी कैसे अपन सस्य विज्ञान में फसलों के उत्पादन के बारे में चर्चा अध्ययन करते हैं, तो फसल उत्पादन का सस्य विज्ञान का एक बड़ा कार्य क्षेत्र है, क्योंकि सस्य विज्ञान में फसलों को वैज्ञानिक तरीके से उत्पादन लिया जाता है। तो सस्य विज्ञान के क्षेत्र में पहला था फसल उत्पादन, सीधा सा याद रह जाएगा। सस्य विज्ञान का मतलब भी फसलों का अध्ययन ही है, फसलों के उत्पादन का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन ही है, इसलिए फसल उत्पादन में एक महत्वपूर्ण योगदान है। दूसरा पॉइंट है अपना कार्य क्षेत्र में या सस्य विज्ञान की आवश्यकता में नियोजन। क्या है नियोजन? देखो हमारे राष्ट्र में क्या होता है, अपने देश में अनेक सारे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं, यानी कृषि विश्वविद्यालय है या कृषि शिक्षा के विश्वविद्यालय है, कृषि एक्सटेंशन पर कार्य करते हैं। कृषि विश्वविद्यालय कृषि शिक्षा शोध एवं प्रसार में कार्यरत है, यानी जो यूनिवर्सिटीज होती है एग्रीकल्चर की, वो एग्रीकल्चर की एजुकेशन में, रिसर्च में, प्रसार मतलब किसी टेक्नोलॉजी को वैज्ञानिकों से खेतों किसानों तक पहुंचाने को उसको कहते हैं प्रसार में कार्यरत हैं। यहाँ से अनेक मानव संसाधन विकसित किए जाते हैं, यानी अनेक सारे जॉब क्रिएट होते हैं। तो कोई यूनिवर्सिटीज है तो उसमें लेक्चरर का जॉब आएगा, उसमें लैब टेक्नीशियन का जॉब आएगा, फार्म मैनेजर का जॉब आएगा, या एग्री कृषि प्रसार है, प्रसार मतलब किसी भी टेक्नोलॉजी को गांवों तक पहुंचाने के लिए, जैसे कृषि अधिकारी है, सहायक कृषि अधिकारी है, कृषि पर्यवेक्षक है, सहायक निदेशक है, उप निदेशक है, तो बहुत सारे मानव संसाधन यानी जॉब यानी नौकरियां सर्जित होती हैं, जॉब क्रिएट होते हैं, यानी अपन को रोजगार के अवसर प्राप्त होते हैं। तो नियोजन में क्या होता है, भारत में अनेक जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज है या रिसर्च सेंटर है, बहुत सारे हैं, वहां पर एग्रीकल्चर में बहुत सारे नौकरियां या जॉब के या रोजगार के अवसर प्राप्त होते हैं। जैसे कि कृषि में शिक्षण, अनुसंधान या प्रसार कार्य हेतु, यानी एग्रीकल्चर में टीचिंग, शिक्षण मतलब पढ़ाने के लिए लेक्चरर चाहिए, स्कूल लेक्चरर, कॉलेज लेक्चरर। अनुसंधान मतलब रिसर्च, यानी किसी भी चीज पर रिसर्च, चाहे प्राइवेट सेक्टर में हो चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में, रिसर्च के लिए साइंटिस्ट की या टेक्नीशियन की जरूरत होती है। प्रसार मतलब एक्सटेंशन, यानी किसी भी टेक्नोलॉजी को वैज्ञानिक से किसान तक पहुंचाने का कार्य है, उसमें भी एग्रीकल्चर के जैसे सुपरवाइजर, डब्ल्यू ओज, ए ओज के पदों की आवश्यकता होती है। और क्या क्या जॉब हो सकती है, नियोजन मतलब और कहां कहां रोजगार के अवसर प्राप्त हो सकते हैं, यह आपको रटने की आवश्यकता नहीं, सोच के लिखना है। जिससे बैंक में कृषि सलाहकार या कृषि अधिकारी, यानी प्रत्येक बैंक में, राष्ट्रीयकृत बैंक में एक पद होता है कृषि सलाहकार या कृषि अधिकारी, जिसको स्पेशलिस्ट ऑफिसर भी बोलते हैं, एसओ भी बोलते हैं। वो क्या होता है, एग्रीकल्चर बीएससी के हुए बंदे को लेते हैं। तो आपने एग्रीकल्चर से बीएससी की है तो आपको रोजगार का अवसर प्राप्त हो रहा है, तो ये भी एक सस्य विज्ञान का इंपॉर्टेंस है। उर्वरक कंपनियों में, उर्वरक जैसे फर्टिलाइजर बनाने वाली कंपनियां जैसे इफको, क्रिपको में सस्य विज्ञान में पदों पर सस्य विज्ञान के से एजुकेटेड बंदों को जॉब दी जाती है, तो ये भी एक रोजगार का अवसर है। निंदानाशी बनाने वाली कंपनियों में, यानी पेस्टिसाइड बनाने वाली कंपनियों में भी टेक्नीशियन से लेकर अच्छे अच्छे मार्केटिंग ऑफिसर तक एग्रीकल्चर के बच्चों को रोजगार के अवसर प्राप्त होते हैं। पादप वृद्धि हार्मोन, ऑक्सीन या कृषि में काम आने वाली पदार्थ रसायन बनाने वाली कंपनियों, यानी जितने भी एग्रीकल्चर की इंडस्ट्रीज होती है उस सब में आपको एग्रीकल्चर की स्टडी करने के बाद जॉब मिलता है। तो नियोजन का मतलब आपको कहां कहां पर रोजगार के अवसर प्राप्त हो सकते हैं, वो सब इसका स्कोप है। अब कृषि सस्य विज्ञान की आवश्यकता है कार्य क्षेत्र पढ़ रहे थे, तो पहले अपन ने पढ़ा था, सबसे पहला पढ़ा था अपन ने फसल कृषि उत्पादन में, दूसरा नियोजन में, तीसरा है व्यवसाय यानी बिजनेस में, यानी एग्रीकल्चर में बिजनेस के क्या क्या अवसर है, जो व्यवसाय प्राप्त करने के क्या क्या अवसर है। देखो व्यवसाय वैसे कोई कर सकता है, लेकिन एक एग्रीकल्चर का व्यवसाय जैसे खाद बीज की दुकान, पेस्टिसाइड की शॉप, जितना अच्छा एग्रीकल्चर से ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट बंदा कर सकता है, जितना अच्छा कोई सस्य विज्ञान एग्रोनॉमिस्ट बंदा कर सकता है, उतना एक नॉर्मल जो बिजनेसमैन है वो नहीं कर सकता है। क्योंकि कृषि स्नातक जिसमें सस्य विज्ञान की सीधी प्राप्त हो, यानी जिसने एग्री अपन एग्रोनॉमी का क्षेत्र पढ़ रहे हैं, तो जो एग्रीकल्चर से बीएससी किया हुआ बंदा होता है, कोई भी स्टूडेंट होता है, वो एग्रोनॉमी में बहुत अच्छी सीधी यानी बहुत अच्छा नॉलेज होता है, उसको बहुत ज़्यादा इंसेक्टिसाइड का, पेस्टिसाइड का, हर्बिसाइड का, खरपतवारों का, फसल की प्रैक्टिसेस का, खाद है, उर्वरक का, ऑर्गेनिक खाद का, सारी चीज़ों का अच्छा नॉलेज होता है, इसलिए वो एक अच्छा व्यवसाय कर सकता है। यानी बिजनेस में एक सफल व्यक्तित्व साबित हो सकता है। जैसे कौन कौन से बिजनेस हो सकते हैं कृषि से जुड़े हुए, जैसे चर्चा करते हैं एग्रो इंडस्ट्रीज यानी एग्रीकल्चर से रिलेटेड कंपनियां, जैसे बीज कंपनी, खाद की कंपनी या एग्रीकल्चर से मार्केटिंग करने वाली कंपनी, खाद बीज एवं कृषि दवाओं यंत्रों का व्यापार, जैसे एग्री खाद बीज दवाई की कंपनियां एग्रो इंडस्ट्रीज में आ गई, यानी एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंडस्ट्रीज यानी उद्योग। खाद बीज एवं कृषि दवाओं यंत्रों का व्यापार, जैसे आप पेस्टिसाइड की शॉप खोलना चाहते हो उसके लिए भी मिनिमम क्वालिफिकेशन है, आप बीएससी एग्रीकल्चर किए हुए हो तो उससे आप अच्छे से जानकारी के साथ एग्रीकल्चर का बिजनेस कर सकते हो। कृषि पैदावार का लेन देन का व्यापार, यानी एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट को आपको एग्रोनॉमिक्स का अच्छा नॉलेज है, इकोनॉमिक्स हो आप, कृषि अर्थशास्त्र का अच्छा नॉलेज है तो आप एक सफल व्यापारी भी बन सकते हो। तो ये सब किसमें है, व्यवसाय में था। तो कृषि का जो एक जो एग्रोनॉमी का कार्य क्षेत्र पढ़ रहे हैं, चार पॉइंटों में पढ़ना था, तीन पॉइंटों का अपन ने अध्ययन किया था। चौथा पॉइंट है अपना उद्योग, यानी इंडस्ट्री के रूप में, उद्योग के रूप में एग्रीकल्चर एग्रोनॉमी कैसे सहायक सिद्ध हो सकती है या क्या कार्य क्षेत्र है। देखो दोस्तों, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था, स्पेशली भारत की अर्थव्यवस्था क्या है, इंडिया की जो इकोनॉमी है उसके तीन स्तंभ यानी तीन पिलर है। एक तो कृषि, व्यापार, उद्योग। एग्रीकल्चर कौन सा, कृषि यानी एग्रीकल्चर, दूसरा इंडस्ट्री, तीसरा उद्योग, ठीक है, और बिजनेस, यानी कृषि, व्यवसाय और उद्योग। कृषि, व्यापार और उद्योग, ये तीन चीज होती है जो किसी भी व्यापार मतलब लेन देन करना, एक्सचेंज करना, मुनाफा कमाना, बेच के किसी चीज को बिजनेस के रूप में करना। तो कृषि, व्यापार, उद्योग तीन स्तंभ होते हैं, थ्री पिलर होते हैं एग्रीकल्चर किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में। तो कृषि का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है और कृषि विज्ञान में सस्य विज्ञान का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो कृषि से जुड़े हुए जितने भी इंडस्ट्री यानी उद्योग है उसमें सस्य विज्ञान का महत्वपूर्ण योगदान होता है। अब कैसे योगदान हो सकता है वो देखते हैं। दो तरीके से हो सकता है, एक तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड उद्योगों में, ठीक है, दूसरा बहुत सारे उद्योगों में कच्चे माल के रूप में एग्रीकल्चर से ही या सस्य विज्ञान से ही कच्चा माल प्राप्त होता है। कैसे? जैसे विभिन्न उद्योगों के लिए कच्चे माल की पूर्ति हेतु फसल उगा उगा कर देते हैं। जैसे मान लो आपको डेयरी उद्योग चला रहा है कोई, वैसे डेयरी उद्योग चला रहा है, डेयरी उद्योग में पशुपालन कर रहा है तो उसको चारे की आवश्यकता है, और चारे की फसलों का अध्ययन किसमें करते हैं? सस्य विज्ञान में। तो सस्य विज्ञान का कार्य क्षेत्र हुआ ना। इसी प्रकार गुड़ शक्कर उद्योग के लिए किसकी आवश्यकता होगी? गन्ना की। और गन्ना किसमें आता है, किसमें अध्ययन करते हैं? सस्य विज्ञान में, क्योंकि फसलों का अध्ययन ही सस्य विज्ञान का अध्ययन है। वस्त्र उद्योग के लिए, हालांकि कपड़ा उद्योग है लेकिन कपड़े के लिए रेशे की आवश्यकता होती है, रेशा मिलता है कपास से, कॉटन से, और तो सस्य कपास का अध्ययन किसमें करते हैं?
सस्य विज्ञान में। जैसे बीड़ी सिगरेट उद्योग, बीड़ी सिगरेट उद्योग के लिए तंबाकू की आवश्यकता करती है और तंबाकू की फसल का अध्ययन किसमें करते हैं? सस्य विज्ञान में। तो ये सब अपन पढ़ रहे हैं कि सस्य विज्ञान का क्या कार्य क्षेत्र हो सकता है। चार पॉइंट हम पढ़ रहा है तो चौथा अपना उद्योग चल रहा है। इसी प्रकार दवा उद्योग में यानी मेडिसिन बनाने में, तो मेडिसिन बनाने के लिए मेडिसिनल प्लांट पौधों की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार मसाला उद्योग में यानी आपका कोई मसाला उद्योग में लक्ष्मी मसाला उद्योग या एमडीएच मसाला उद्योग, तो एमडीएच मसाला उद्योग है तो एमडीएच वालों को क्या खरीदना पड़ेगा? जीरा, धनिया, हल्दी, ये सब किसमें मिलते हैं? एग्रीकल्चर में। तो जीरा, धनिया, इन सब का अध्ययन किसमें करते हैं? सस्य विज्ञान में करते हैं। तो ये सब सस्य विज्ञान का कार्य क्षेत्र है। एक तो यह है कच्चा माल देने के रूप में। दूसरा उद्योग में पॉइंट था फसल उत्पादन में प्रयोग होने वाले साधनों के लिए उपयोग। जैसे ये तो कच्चा माल प्राप्त करते हैं, साधनों के लिए कैसे? जैसे खाद उर्वरक उद्योग, यानी कृषि में फर्टिलाइजर चाहिए तो फर्टिलाइजर बनाने वाले उद्योग भी चाहिए, तो वो भी जब कृषि अच्छी होगी, सस्य विज्ञान में फसलें अच्छी होगी तो अपन को ज्यादा खाद की आवश्यकता होगी, तो खाद बनाने वाली कंपनियों के उद्योग भी ज्यादा स्थापित होंगे। उसी प्रकार बीज उत्पादन, जब कृषि अच्छी होगी तो बीज उत्पादन की, बीज की अधिक आवश्यकता होगी, तो बीज उत्पादन वाली उद्योगों का भी अधिक विकास होगा। उसी प्रकार पौध संरक्षण उद्योगों का विकास होगा। उसी प्रकार पादप वृद्धि, निंदानाशी, सिंचाई, हाँ सिंचाई के साधन, देखो जितनी अधिक आप एग्रोनॉमी फसलें उगाओगे उतनी अधिक आपको सिंचाई की आवश्यकता होगी, तो उतना ही सिंचाई वाले जो यंत्र निर्माण, जैसे आपके ट्यूबवेल बनाने, ट्यूबवेल की मोटर बनाने वाले, इलेक्ट्रिक पंप बनाने वाली उद्योगों का ज्यादा विकास होगा। कृषि में प्रयोग होने वाले यंत्र, जैसे आपको रोटावेटर लाना है, तवेदार हल लाना है, तो आप एग्रीकल्चर करोगे जब भी इसकी आवश्यकता होगी, और जब आप कृषि करोगे, सस्य विज्ञान में फसलों का अध्ययन करो, फसलें उगाओगे तो आपको इन सब यंत्रों की आवश्यकता होगी, तो ये यंत्र ज्यादा बिकेंगे, तो इन यंत्रों को बनाने वाली कंपनियों का भी ज्यादा विकास होगा। यानी जितना आप कृषि में विकास होता है उतना बाकी चीजों में भी होता है। तो अपन ने आज की क्लास में क्या पढ़ा था? पहले तो ये पढ़ा था सस्य विज्ञान की परिभाषा क्या है, उसके किन शब्द, सस्य विज्ञान शब्द किन शब्द से बना है। उसके बाद अपन ने पढ़ा था कि सस्य विज्ञान का क्या स्कोप है, जो चार पॉइंट्स में डिवाइड करके अपन को अपन ने पढ़ा था।